Hello everyone, तो आपने सही वीडियो क्लिक करा है। यह है very short video of jurisprudence fifth semester है और यूनिट है हमारा थर्ड। यूनिट थर्ड में कौन कौन से चैप्टर हैं? Pharmacy act आ गया एक, तो एक medicinal and toilet preparation जिसे हम एम टी पी एक्ट भी कहते हैं। एम टी पी तो चलो एक अलग है, एक ही वाला है medicinal and toilet preparation act, और एक है narcotic drug and psychotropic psychotropic substance act 1985 and its rules. तो ये तीनों आते हैं। तो इनमें से जो है ना दस क्वेश्चन, दस वेरी शॉर्ट क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आज मैं आपको इस वीडियो में बनाऊँ बताऊंगा। तो पूरी वीडियो देखना आप, तो हिंदी में समझ लोगे, एक बार दिमाग में घुस जाएगी, फिर मत देखियो वीडियो। चाहे वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना चैनल को। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। हाँ तो गाइज इसमें दस वेरी शॉर्ट हैं और पहला वेरी शॉर्ट है कि कोका लीव्स क्या चीज़ है, सीने डिफाइन कोका लीव। तो कोका लीव वो चीज़ है जिसका अंदर एक्गोनाइन, कोकेन और एक्गोनाइन के एल्कोलॉइड्स प्रेजेंट होते हैं, सही ना, उस लीव में, कोका प्लांट की उस लीव में जिसमें ये वाले एल्कोलॉइड्स कोकेन और एगोनाइन प्रेजेंट होते हैं, सही ना, उसे कहते हैं हम कोका लीव, सही है। एनी मिक्सचर विद और without any neutral material but does not include any preparation. हाँ मतलब न्यूट्रल मटेरियल हो या ना हो साथ में, मतलब सही ना, लेकिन कोई भी ऐसी प्रिपरेशन साथ में नहीं होनी चाहिए कोका लीव के कि जिसमें जो है ना हमारा कोकीन दोबारा आ रहा है। दूसरा क्वेश्चन पे आ जाते हैं, प्रिपेयर्ड ओपियम क्या चीज़ है, और रॉ ओपियम भी कहते हैं इसे। Raw opium that has been treated to render it fit for smoking and that contain about eight percent of morphine. Prepared opium also called as Chandu smoking opium. हाँ मतलब ये वही चीज़ है <clears throat> जो कि बनाई गई हो ऐसे करके जिसके अंदर जो है ना एट परसेंट मॉर्फिन हो और जो है वो सुट्टा मारने के लिए बनाई गई हो, तो उसे हम कहते हैं प्रिपेयर्ड ओपियम। अफीम ची वाली अफीम is called as prepared opium, जिसके अंदर एट परसेंट मॉर्फिन होता। बाउंडेड लेबोरेटरी क्या है? बाउंडेड लेबोरेटरीज वो चीज़ है जिसमें medicinal and toilet preparations बनते हैं, सही है, वाली लेबोरेटरी में, वाली बिल्डिंग में, सही ना, और लाइसेंस हो, सही है, स्टोरेज भी वहीं पर ही हो, और ये अल्कोहल और ओपियम वाली सारी चीज़ें बनती हों, और उसकी जो है ना ड्यूटी ना जाती हो, मतलब उसके ऊपर जो चार्ज वगैरह लगता है ना, ये ड्यूटी वगैरह लगती, तो वो ना पेड होती हो, उसे कहते हैं हम लैब बाउंडेड लेबोरेटरीज। चौथे पे आ जाती है साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस क्या होती है, हमारे सी एन एस पे जाके साइको वाला इफेक्ट देती है, सही ना। तो ये इसकी डेफिनेशन एक और मेंशन कर दूंगा मैं, ये वाली मत लिखना।
हाँ तो हाँ तो गाइस पांचवें क्वेश्चन पर आ जाइए कि रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट क्या चीज़ है और मेडिकल प्रैक्टिशनर क्या चीज़ है। तो R P means a person whose name for the time being is entered in the register of pharmacist of the state. तो जो हमारा रजिस्टर ऑफ फार्मासिस्ट होता है, जो फार्मासिस्टों का रजिस्टर होता है स्टेट के पास, सही ना, उसके अंदर नाम आ जाए उसे हम कहते हैं registered pharmacist in which he is for the time being engage in the profession और बिजनेस ऑफ PHARMACY. PHARMACY के प्रोफेशन में और बिजनेस में एंगेज रहना चाहिए वो बंदा, सही है। मेडिकल प्रैक्टिशनर क्या होता है? मेडिकल प्रैक्टिशनर वो possess any recognized medical qualification as defined as in section 2 of the Indian Medical Council Act उन्नीस सौ छप्पन। उन्नीस सौ छप्पन वाले एक्ट में जो कि क्वालिफिकेशन मेंशन करी गई है उसको मैच करता है वो इंसान, तो वो जो है ना हमारा मेडिकल प्रैक्टिशनर हो जाएगा। Whose name has been entered in the state medical register, सही ना, मेडिकल रजिस्टर जो होगा स्टेट का उसके अंदर आया हुआ है और एक्सपीरियंस है और ट्रेनिंग ली भी है गायनाकोलॉजी में, ऑब्स्टेट्रिक्स में और may be prescribed by our rules made under this act. और जो इनके अंदर एक्ट बनाए गए गायनाकोलॉजी में, ऑब्स्टेट्रिक्स में, प्रैक्टिशनर। हाँ तो गाइज छठा क्वेश्चन है हमारा, एब्सोल्यूट अल्कोहल क्या होती है और डीनेचर अल्कोहल क्या होती है। एब्सोल्यूट अल्कोहल वो है जो कि ब्रिटिश फार्माकोपिया स्पेसिफिकेशन है उसको मैच करती हो, सही ना। डिहाइड्रेटेड अल्कोहल के लिए जो ब्रिटिश फार्माकोपिया स्पेसिफिकेशन है उसको जो मैच करेगी, सही है ना, एब्सोल्यूट अल्कोहल है वो। और डीनेचर अल्कोहल वो है जो किसी भी स्ट्रेंथ की, मतलब किसी भी स्ट्रेंथ की जो है हमारी अल्कोहल होती है जो कि अनफिट है, मतलब ह्यूमन कंज्यूम नहीं कर सकता उसे, सही ना, उसे कहते हैं हम denature alcohol. Addition of substance approved by central government, वही बात आ गई, सेंट्रल गवर्नमेंट ही बताएगी कि मतलब वो करने के बाद, एनालिस्ट वगैरह करने के बाद सेंट्रल गवर्नमेंट ही बताएगी कि भैया ये वाली अल्कोहल तुम्हारी कंजम्पशन के लिए सही नहीं है, वो होती है डीनेचर अल्कोहल। सिक्स पर आ जाओ कि एम टी पी एक्ट जो है ना उन्नीस सौ पचपन का, उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं? उसके ऑब्जेक्टिव्स हैं to provide for the collection of levy tax and duties of excise on medicinal and toilet preparation containing alcohol narcotic drug. तो जो भी हमारी जो है ना medicinal and toilet preparation है उसके ऊपर टैक्स लो और ड्यूटी ऑफ एक्साइज लो। Same to provide the for uniformity in the rule, rule के अंदर यूनिफॉर्मिटी रहनी चाहिए, सबके लिए एक रूल होना चाहिए। And rights rates of excise duty liable on such preparation throughout the country. और ये नारकोटिक और अल्कोहल वाली जितनी भी ड्रग्स है ना, सही ना, उसके ऊपर भारी से भारी चार्ज लगाओ पूरे कंट्री में। अब क्वेश्चन नंबर आठ, ऑब्जेक्टिव्स बताने हैं एन डी पी एस के, जो कि उन्नीस सौ पचासी में आया था। एन डी पी एस का मेन ऑब्जेक्टिव है N D P S are to consolidate and amend the existing law related to narcotic drug. जो भी नारकोटिक ड्रग के रिलेटेड लॉज बनाए गए हैं ना, तो उनको जो मानना, to make astringent provision related to narcotic drug and psychotic substance, to considerably enhance the penalties particularly for trafficking offence. जो भी ऑफेंस वगैरह लगते हैं या नारकोटिक वगैरह के ड्रग बनाने में ना है नहीं, तो उसे मैच करना चाहिए वाला एक्ट सही ना, इसका यही है। तो और to make provision for the implementation of international convention related to narcotic drug in India is the party. ये आप दो तीन लिख देना बस। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाते हैं, describe briefly operation which are prohibited under narcotic drug and psychotropic substance act. मतलब ऐसे ऑपरेशन बताने हैं जो कि बिल्कुल मना करे गए हैं एन डी पी एस में। Cultivation of any coca plant of any portion of coca plant, मतलब कोका प्लांट आप उगा नहीं सकते बिल्कुल भी, सही ना। ओपियम पॉपी नहीं उगा सक उगा सकते, कैनबिस के प्लांट नहीं उगा सकते। Production, manufacturing, sales, purchase, transportation, import, export, किसी भी नाइट नारकोटिक ड्रग का, सही है ना, मेडिसिनल एड, एडवाइस या फिर साइंटिफिक पर्पस के अलावा आप नहीं कर सकते बिल्कुल भी। तो आपको ये बात ध्यान में रखनी है। तो गाइस दसवां और आखिरी क्वेश्चन है हमारा कि ये कोका डेरिवेटिव क्या होता है, डिफाइन कोका डेरिवेटिव। तो कोका डेरिवेटिव एक क्रूड कोकीन है जो कि एक्सट्रैक्ट है कोका लीफ का, which can be used और डायरेक्टली और indirectly for the manufacture of cocaine. Cocaine बनाने में हेल्प करती है, एर्गोनाइन बनाने में हेल्प करती है, सही है ना, कोका डेरिवेटिव जितने भी हैं ये। तो ये, ये वीडियो हमारी यहीं पर ही समाप्त होती है और ये यूनिट थर्ड भी हमारा कंप्लीट हो गया वेरी शॉर्ट। इसमें से दो क्वेश्चन तो आने आने वाले हैं और इन्हें आप करके जाइए। बाकी मिलते हैं हम अगली वीडियो में। Bye bye.